हाय एवरीवन, नमस्कार, welcome on ENTRANCE WORLD channel. क्या आप 2022 का बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का entrance देना चाहते हैं? अगर हाँ तो आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। आज इस वीडियो में हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे, जैसे कि आपके फॉर्म कब आएंगे, फॉर्म क्यों नहीं आ रहे हैं, क्या हमारा बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी CUCET के अंडर में होगा, ये सारी चीज़ें डाउट्स हैं, और कैसे प्रिपरेशन करें। आप सभी को मालूम है कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की entrance form जो हैं वो फेब में आ जाते हैं, लास्ट फरवरी तक आ जाते हैं, बट इस बार ऐसा नहीं हुआ है। जी हाँ, क्योंकि नई जो गाइडलाइंस निकाली गई हैं वो कुछ अलग हैं, इसलिए अभी तक entrance form नहीं आया है। और सबसे बड़ा कुछ चेंज होने वाला है, वो क्या होने वाला है आपको हम वन बाय वन बताने वाले हैं कि CUCET क्या है, एनटीए क्या है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको हम बिल्कुल 100% श्योर हम तुमको दे देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे बड़ा डाउट ये है आपका कि आपके entrance form कब आएंगे, मतलब क्या है कि entrance form की डेट कब है। देखिए, अभी तक 7 मार्च हो गया है और अभी तक कोई भी इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं आया है, क्योंकि ये entrance बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का 2022 का ये बेस्ड होने वाला है CUCET। जी हाँ, CUCET का फुल फॉर्म होता है central university common entrance test, जिसको एनटीए मतलब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा कंडक्ट कराया जा रहा है इस साल के लिए, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो CUCET का है वो पैटर्न syllabus थोड़ा सा चेंज रहता है, इसलिए अभी तक जो है BHU के entrance form जो है डेट अभी नहीं आई है, बट एक्सपेक्टेड है कि ये होली के पहले पहले डेट निकल आएगी, ठीक है। बट अभी ये कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का जो entrance है वो CUCET के अंदर ही जाएगा, बट मैक्सिमम चांसेस यही हैं, मोस्ट प्रोबेबिलिटी यही है कि आपका entrance 2022 का इस बार का पक्का 100% श्योर है कि CUCET के अंडर ही जाएगा। क्या है CUCET, उसके बारे में हम चर्चा भी करते हैं। तो पहली बात तो हमने आपको बताया कि आपके जो entrance form date है वो लगभग होली के पहले ही आ जाएगा, ठीक है, ऑफिशियली, ठीक है। और इसीलिए जो है अभी तक entrance form इसका नहीं आया है, क्योंकि ये पक्का है कि 100% कि ये CUCET के बेस्ड होगा, राइट। तो आपको घबराने वाली कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप एस्पिरेंट हैं बीएससी या एमएससी या एमएससी टेक जियो फिजिक्स का, एमएससी टेक जियो फिजिक्स या एमएससी फिजिक्स या बीएससी करना चाहते हैं अगर पीसीएम ग्रुप से, तो आपके लिए हमारा चैनल बहुत उपयोगी है। सारा स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, सारे papers A to Z with answer की सॉल्यूशन सारे आपको यहाँ पे पेपर्स मिल जाएंगे, ठीक है। बस entrance form date आने दो, ठीक है, तब तक हम लोग वर्क कर रहे हैं और इसको जो है हम बहुत जल्दी लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। तो वो सब बात की बातें हैं। तो आपको ध्यान रखने वाली बात क्या है, अगर आप बीएससी, एजी, बायो, मैथ किसी भी ग्रुप से अगर आप entrance देना चाहते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट इस चैनल से होने वाला है, राइट। अगर आप एमएससी टेक जियो फिजिक्स या एमएससी फिजिक्स का फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, तो आपके लिए हम एक syllabus, एक जो है वीडियो बना रखे हैं कि BHU जियो फिजिक्स का syllabus क्या है, BHU जियो फिजिक्स क्या है, BHU physics क्या है, इसका जो है सिलेबस, डिटेल्ड सिलेबस हमने मेंशन कर रखा है कि कहाँ से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। बाकी जितना भी MSc CHEMISTRY का मटेरियल है और बीएससी पीसीएम ग्रुप का और एजी का और बीएससी बायोलॉजी ग्रुप का है, सारा आपको पेपर्स मिलेगा विथ स्ट्रेटजी, कैसे हमको क्वालिफाई करना है इस entrance को, राइट। तो आपको ध्यान रखने वाली बात क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है, फॉर्म डेट आपकी आ जाएगा। अभी जितने भी क्लास ट्वेल्थ में बच्चे हैं या जो ग्रेजुएशन के लास्ट सेमेस्टर में बच्चे हैं वो अपना सिलेबस पे फोकस करें, अभी entrance के सिलेबस पर बिल्कुल ना फोकस करें, ठीक है। तो अभी पहले आप लोग अपना entrance दीजिए। ये है मान के चलिए एक्सपेक्टेड कि इसका entrance डेट जल्द ही आ जाएगा और उसके बाद लगभग आ, आपका जो entrance जो है पेपर, मतलब जो है entrance पेपर जो हमारा होगा वो लगभग वही जुलाई के बीच में या जुलाई के स्टार्टिंग में आपका entrance जो है हो जाएगा और उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो CUCET के अंडर इस बार ये जाने वाला है, बट अभी बहुत जल्दी गाइडलाइंस मिलने वाली है, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी उसकी, ठीक है। तो हमने बताया कि एनटीए के द्वारा CUCET के अंडर जो है कराया जाएगा। बाकी आपको चीज़ हम इन्फॉर्मेशन देते हैं कि आपको हम एक लिंक शेयर कर रहे हैं telegram channel पर, आप लोग जाके उसको पढ़ लीजिएगा 3 मार्च की। इसमें बताया गया है बहुत सारी चीज़ें। जैसा कि आपको मालूम है कि जितने भी एस्पिरेंट होते हैं वो दिल्ली यूनिवर्सिटी का भी अप्लाई करते हैं, लखनऊ यूनिवर्सिटी का भी अप्लाई करते हैं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का अप्लाई करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ का जो है आप लोग फॉर्म अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो कौन सी CUCET के अंडर जा चुकी है, जैसे कि लास्ट ईयर भी दिल्ली यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल जो है जेएनयू जिसको बोलते हैं, ये सारी यूनिवर्सिटी 50-50% जो है सीट्स CUCET के अंडर जा चुकी थी। बट इस बार ये श्योर है कि पक्का पूरा पूरा डीयू भी चला जाएगा। बाकी इस बार जो है BHU भी जाना चाहता है, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख लीजिएगा 2022 की जो लिस्ट है, university of Delhi, Jawaharlal Nehru, New Delhi, Assam university, ये बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़। एक्चुअल में होता क्या है, लगभग CUCET लगभग 150 अराउंड यूनिवर्सिटीज़ को, कॉलेजेस को, सेंट्रल कॉलेज, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को जो है लेता है, जिसके अंडर वो एक एग्ज़ाम कराता है, उसके अंडर जिसकी रैंक अच्छी आती है और उसको उसी के अंडर एडमिशन मिल जाता है। तो NTA CUCET का मतलब ये है कि आपका सीबीटी एग्ज़ाम भी हो सकता है और आपका ऑफलाइन भी एग्ज़ाम हो सकता है, ठीक है। जैसे लास्ट ईयर ही BHU का जो entrance हुआ था वो एनटीए सीबीटी भी करा दिया था और ऑफलाइन भी करा दिया था, ठीक है। तो उससे आप बिल्कुल परेशान ना हो, आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस चैनल से मिल जाएगी, आपको सारा स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram channel की, उसको फॉलो कर लीजिएगा। उसमें बहुत सारी बुक्स हमने, जो बच्चे एमएससी में जाना चाहते हैं, entrance देना चाहते हैं, बहुत सारी बुक्स हमने अप्लाई, अपलो-, जो अपलोड कर रखी है। वहाँ पर आप किसी भी बुक्स की नीड अगर होगी, कोई भी स्टडी मटेरियल की नीड होगी, मैसेज आप ड्रॉप कर सक-, वहाँ पे कर सकते हैं और उसके बाद आपको जस्ट उसका जो है सोल्यूशन मिल जाता है, राइट। तो हमने बात कर लिया गाइस, जितनी हमको करना था, जो हमने इन्फॉर्मेशन आपको दिया ये इतनी आपके लिए सफिशियंट है, ठीक है। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप ड-, ड-, जो है कोई भी दिक्कत आ रही है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। उसके बाद हमको इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी, राइट। तो अगर आप इन सबके एस्पिरेंट हैं, चाहते हैं कि इसमें हमको एडमिशन मिले, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर BHU, LU, different different universities का मटेरियल, इंफॉर्मेशन सारी प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। तो thank you so much for watching this video. Hope करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से पसंद आई होगी, बहुत अच्छे से समझ आई, समझ आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब, लाइक का बटन जरूर दबाएं और शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड के साथ। Thank you so much guys.